अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं फिर एक नई वीडियो के साथ आप हाज़िर हुआ हूँ कि हमने अपने सिस्टम्स को कैसे आईपी देना है मशीन को कनेक्ट करने के लिए और और इथरनेट पोर्ट के साथ हमने इस मशीन को इस मशीन को इस सिस्टम पे कनेक्ट करना है। और सबसे पहले हम अपने सिस्टम के नेटवर्क में जाते हैं, ओपन शेयरिंग सेंटर। मैं फिर बैक चला जाता हूँ। इधर एक इथरनेट का ऑप्शन होता है, लेकिन ये इंटरनेट का ऑप्शन दे रहा है। राइट क्लिक किया और ओपन चेंज अडाप्टर सेटिंग, इस पर हम जाएंगे। ये वाईफाई इधर इधर इथरनेट भी शो होता है, लेकिन मेरा नहीं है क्योंकि मेरे ड्राइवर का मसला है। तो हम इधर से ही इस पर डबल क्लिक कर दें। ये दिया ना चेंज सेटिंग, सही नज़र नहीं आ रहा, change setting of the this connection, इस पर जाएंगे और ये वाईफाई प्रोटोकॉल खुल के सामने आ जाएगा कि Maunully हमने आईपी कैसे देना है। क्योंकि मेरा इथरनेट पोर्ट का मसला है, तार मैंने लगाई हुई है डिवाइस के साथ। और वैसे आईपी देना बता देता हूँ कि सिस्टम पे जाकर आपने Maunully आईपी कैसे देना है। वो स्टैटिक आईपी हो सकता है, वो डायनामिक आईपी हो सकता है, वो कोई भी आईपी हो सकता है। ये लिस्ट खुल जाएगी। इसमें हमने प्रोटोकॉल इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर पे क्लिक करना है और यूज़ द फॉलोइंग आईपी, इधर हमने Maunully आईपी देना है। कोई भी आईपी दे दें, क्लास सी का आईपी देना है आपने, सबनेट मास्क गेटवे ना भी देंगे तो कोई इशू नहीं है, और डीएनएस दे देंगे ना दें कोई अभी इशू नहीं है। ये स्टैटिक आईपी में ज़रूर होता है। ये अभी हम आईपी देखते हैं, one nine two dot dot one six eight dot one dot dot one dot two hundred दे देते हैं। और इधर से भी हम देख लेते हैं कि हमारी डिवाइस का क्या आईपी है। ये हम कॉम पे जाएंगे, कम्युनिकेशन पोर्ट पे जाएंगे, इथरनेट पे जाएंगे। ये one nine two dot one six eight one dot two zero one है।